गाइस अपने पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि किस तरह से हम लोग एक डेटाबेस को बना सकते हैं PHP के विदिन। तो PHP स्क्रिप्ट से हम लोगों ने डेटाबेस बनाना सीखा था। आज आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरह से टेबल बनाते हैं और PHP my admin को हम लोग एक काम करते हैं यार, बुकमार्क करके रख लेते हैं। उससे होगा ये ना कि बार बार आ, मैं जब जब अपना MySQL start करूँगा मुझे बार बार PHP my admin admin पे क्लिक नहीं करना पड़ेगा। तो इसको भी ज़रा बुकमार्क करके रख लेते हैं ताकि ये हमारे पास यहाँ पर खड़ा हो जाए PHP my admin। एक बात यहाँ पर आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि जब आप सर्वर पे जाओगे और सर्वर पे जाकर अपनी वेबसाइट्स को डिप्लॉय करोगे तब आप लोगों को PHP my admin local host पर नहीं मिलेगा, वो तब आप लोगों को आपके सर्वर के आईपी एड्रेस पे मिलेगा और आप स्लैश करके PHP my admin में जा सकते हैं और अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड यूज़ करके लॉगिन भी कर सकते हैं। सो I hope कि ये चीज़ आप लोगों को क्लियर होगी और आप लोग जो है यहाँ पर, यहाँ पर जो लोकल होस्ट में हम लोग यूज़ कर रहे हैं PHP my admin को क्यों कर रहे हैं ये आप समझ गए होंगे। विद that said, यहाँ पर मैं अपनी पिछली स्क्रिप्ट को इस्तेमाल करके एक डेटाबेस बनाऊंगा। मैंने अपने डेटाबेस का नाम डी बी हैरी सिक्स रखा था, मैं उसको डी बी हैरी रखूँगा। अभी इसको मैं रिलोड करूँ तो यहाँ पर डी बी हैरी नाम का कुछ नहीं है, लेकिन अगर मैं index of C W H P H P में जाऊँ और अपना ये ट्वेंटी फिफ्थ वाला वीडियो खोलूँ तो D B was created successfully. अब मैं रिलोड करूँगा, डी बी हैरी बन चुका है। तो ये थी स्क्रिप्ट हमारी डेटाबेस को क्रिएट करने की, और ये क्या कर रही थी ये आप लोगों को पता चल गया होगा। सबसे पहले तो स्क्रिप्ट ने क्या किया कि आ, अपना एक कनेक्शन बनाया माई सीक्वल आई को, माई सीक्वल डेटाबेस को माई सीक्वल आई अंडरस्कोर कनेक्ट फंक्शन का इस्तेमाल करके। उसके बाद हमने यूज़र नेम, पासवर्ड और ये जो चीज़ें हैं ये सारी डिटेल्स जब डाली थी यहाँ पर, इन तीनों का यूज़ किया हमारे my SQL I underscore connect ने। ये एक फंक्शन है जिसने यूज़ किया इन डिटेल्स को और कनेक्ट किया डेटाबेस से, और एक कनेक्शन ऑब्जेक्ट दिया जिससे हमने क्या किया कि dollar SQL is equal to create database D B I करके एक क्वेरी बनाई। ये एक स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज थी। ये लैंग्वेज हमने अपने सीक्वल सर्वर को दी, जिसने क्या किया, जिसने कहा कि ठीक है जी आपको एक डेटाबेस बनाना है क्या जिसका नाम डी बी हैरी है, ओके बना देता हूँ। और उसने बनाकर आपको बोला कि भाई मैंने डेटाबेस बना दिया है, तो डॉलर रिजल्ट में आ गया आपका वो डेटाबेस, ठीक है, सॉरी डॉलर रिजल्ट में आ गया आपका ट्रू, क्योंकि वो डेटाबेस आपका बन चुका है। तो क्योंकि डॉलर रिजल्ट ट्रू था इसलिए इसने मुझे एको किया the D B was successfully created. अब मैं अगर इसी स्क्रिप्ट को रिलोड करूँ तो यहाँ पर लिख कर आ जाएगा कि भाई ऑलरेडी डेटाबेस है तो उसको दोबारा क्या बनाना, ठीक है, तो इसलिए इसने एरर थ्रो कर दिया। अब यहाँ पर मेरा जो पॉइंट है वो ये है कि मैं एक नई फाइल बनाऊंगा जिसका नाम मैं रखूँगा twenty six underscore Create table dot P H P और इसको मैं सेव कर रहा हूँ। और यहाँ पर मैं वापस से वही सब करूँगा। PHP किया मैंने, ये सारा का सारा कोड यहाँ पर ले आऊँगा और यहाँ पर ये मैं हटा देता हूँ। और कनेक्टिंग टू द डेटाबेस ये भी मुझे चाहिए, क्रिएट अ कनेक्शन भी मुझे चाहिए, die if connection was not successful भी चाहिए, और उसी के साथ साथ क्रिएट अ डीबी मुझे नहीं चाहिए अभी, मैं इसको मिटा देता हूँ पूरे को। रादर मुझे create a table in the DB चाहिए। अब यहाँ पर क्या होता है, देखो मेरी बात सुनो, जब हमने यहाँ पर कनेक्शन बनाया था तब हमने कोई डेटाबेस स्पेसिफाई नहीं किया था, लेकिन जब हम कनेक्शन बना रहे हैं तब हम डेटाबेस भी स्पेसिफाई कर सकते हैं कि भाई मुझे डीबी हैरी ही यूज़ करना है अपनी इस स्क्रिप्ट में। तो आपसे PHP कहेगा लो जी डीबी हैरी ही यूज़ करो तुम लोग। तो यहाँ पर मैं डीबी नेम जो है मेरा डेटाबेस का नेम है वो पासवर्ड के बाद वाला आर्ग्यूमेंट जो है उसको दे दूंगा, ठीक है। तो डॉलर डेटाबेस। तो अब मैं यहाँ पर अपना जो कनेक्शन बनाऊंगा वो कनेक्शन में ये कॉन्टेक्स्ट भी रहेगा कि भाई मैं इस डेटाबेस के साथ काम करना चाहता हूँ, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर अपनी सीक्वल जो है रन कर सकता हूँ और इनफैक्ट वो जो सीक्वल क्वेरी है उसको रन करने का तरीका बिल्कुल वैसा ही है। तो मैं सेफली वो जो पुराना कोड है उसको यहाँ पर लाकर थोड़े चेंजेस कर सकता हूँ, लेकिन उससे भी पहले मैं आप लोगों को यहाँ पर ये दिखाना चाहता हूँ कि कनेक्शन वाज सक्सेसफुल। ऊप्स, मैंने वही स्क्रिप्ट रन कर दी, मुझे 26 वाली स्क्रिप्ट रन करनी है। तो कनेक्शन वो सक्सेसफुल लिख कर आ रहा है क्योंकि इस बार मैं कनेक्ट हुआ हूँ अपने डेटाबेस का नाम देकर भी। तो आप लोगों को बस दिखाना चाहता था कि कोई एरर जो है नहीं आया है, ठीक है, बढ़िया। अब मैं यहाँ पर आप लोगों को दिखाऊंगा कि किस तरह से हम एक टेबल क्रिएट कर सकते हैं। अब एक टेबल क्रिएट करने के लिए या तो आप क्या करो, यहाँ पर डीबी हैरी में जाओ या फिर हैरी वाले में जाते हैं इस बार, क्योंकि डीबी हैरी मैंने यहाँ पर चूज़ किया हुआ है, तो वो मैं आपको स्क्रिप्ट से दिखाऊंगा करके। अभी यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर माई टेबल करके मैं एक टेबल बनाऊंगा चार कॉलम्स वाली, गो पे क्लिक कर दूंगा और यहाँ पर एक टेबल बन जाएगी। जैसे मैंने आप लोगों को एम्प्लॉयज़ बना के दिखाई थी, मैंने ऑलरेडी आपको बना के दिखाई थी, लेकिन उसके बाद भी मैं यहाँ पर सीरियल नंबर और उसके बाद नेम और उसके बाद एज मान लो और जेंडर, ये सब मैं वार कैर कर देता हूँ, एज इंटीजर कर देता हूँ और इसको 11 कर देता हूँ, इसको भी 11 कर देता हूँ और इसको भी 11 कर देता हूँ, इसको वार कैर कर देता हूँ और इसी के साथ साथ इसको मैं 11 कर देता हूँ। सेव पे क्लिक करूँगा और नो सरप्राइजेस मेरी टेबल जो है वो बन जाएगी। लेकिन इसी चीज़ को कैसे बनाएं प्रोग्रामेटिकली ये अभी हमें देखना है। तो चलो चलते हैं स्क्रिप्ट में और देखते हैं कि डीबी हैरी के अंदर मैं कैसे बनाऊंगा प्रोग्रामेटिकली। अब देखो यहाँ पर जब मैंने टेबल बनाई तब मुझे कुछ सीक्वल मिली होगी। मैं एक काम करता हूँ, हैरी में जाता हूँ, मैं क्या करूँगा, एक नई टेबल बनाऊँगा। तो मैं एक नई टेबल बनाना चाहता हूँ हैरी डेटाबेस के अंदर। तो मैं यहाँ पर टेबल कैसे बनाऊँ, क्रिएट टेबल देखो लिख कर आ रहा है। मान लो ट्रिप नाम से एक टेबल बना रहा हूँ, नंबर ऑफ कॉलम में दो ही रखता हूँ या तीन कर देता हूँ। गो पे क्लिक करूँगा, एक तो सीरियल नंबर में रखता ही हूँ, उसको रख कर देता हूँ मैं इंट सिक्स, और एक नेम रखूँगा और एक ट्रिप डेस्ट कर दूँगा, डेस्टिनेशन या डेस्ट कर देता हूँ, ट्रिप नेम डेस्ट, ठीक है। इसको वार कैर कर देता हूँ ट्वेल्व, इसको वार कैर कर देता हूँ छः कैरेक्टर्स, ठीक है। और इसको मैं कर देता हूँ ऑटो इंक्रीमेंट और प्राइमरी की। अब मैं जब यहाँ पर सेव पे क्लिक करूँगा, अब यहाँ पर नीचे कंसोल जो लिखा हुआ है इस पर अगर आप लोग क्लिक करते हो तो देखो यहाँ पर मुझे, मैंने जो जो काम किए हैं वो मुझे दिख रहे हैं सीक्वल क्वेरी के टर्म्स में। तो मैंने अभी यहाँ पर एक ट्रिप बनाई है, एक टेबल बनाई है जिसका नाम ट्रिप था, तो उसका मुझे यहाँ पर क्या मिल गया है, मुझे यहाँ पर मिल गई है उसकी क्वेरी। तो मैं इसको थोड़ा ऊपर करके आपको दिखाता हूँ। मैं यहाँ पर जो जो काम करता जाऊँगा उसकी सीक्वल मुझे मिलती जाएगी। देखो यहाँ पर कंसोल में ये देखो एम्प्लॉय सेलेक्ट किया, ये मिल गई। और जैसे जैसे मैं जो जो काम करूँगा उसकी सीक्वल मुझे यहाँ पर मिल जाएगी। तो ये नीचे जो कंसोल छुपा हुआ होता है ना, ये बड़ी शातिर चीज़ होती है। मैं मैं इसको, इसका नाम मैंने रखा है शातिर कंसोल, और इसका नाम मैंने शातिर कंसोल इसलिए रखा है क्योंकि ये ना चुपचाप नीचे छुपा हुआ होता है और होता बहुत शातिर है, और इस, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ होती है। तो इसके अंदर का जो मसाला है ना वो बड़े काम का होता है, लेकिन बहुत कम लोगों को पता होता है कि ये कितने काम का मसाला है। तो इसलिए मैं इसको शातिर कंसोल कहता हूँ, नीचे छुपा हुआ होता है। तो जिस जिसको शातिर कंसोल अच्छा लगा वो नीचे कमेंट लिखेंगे शातिर कंसोल अच्छा लगा। तब आप कमेंट करोगे तो मुझे अच्छा लगेगा, मैं जब कमेंट पढ़ूंगा तो दिल ज़रूर दूंगा आपको, ठीक है। चलो हैविंग that said, मैं यहाँ पर कॉपी करूँगा ये जो सीक्वल क्वेरी है, और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करूँगा। तो कभी भी मुझे कोई काम करना होता है ना विजुअल स्टूडियो कोड में, तो मैं कंट्रोल एन दबा लेता हूँ और पेस्ट कर लेता हूँ अपनी जो भी मैंने टेक्स्ट डाली हुई है। अब मेरा डेटाबेस यहाँ पर है ही नहीं है, तो मैं ये डेटाबेस हटा दूंगा। क्यों हटाया मैंने? इसलिए हटाया यार क्योंकि मैंने जो डेटाबेस है वो ऑलरेडी अपने कनेक्शन में डाल दिया है। तो मैं यहाँ पर डेटाबेस डॉट टेबल्स का सिंटेक्स यूज़ नहीं कर सकता। बाकी सब चीज़ें मुझे सही सही दिख रही हैं, बाकी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये engine is equal to InnoDB को भी इग्नोर कर सकते हो, इनफैक्ट हटा भी सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर इस चीज़ को हटा भी सकते हो आप। अब यहाँ पर ये जो मेरी सीक्वल क्वेरी है, मैं करूँगा इसको कॉपी, कंट्रोल ए और सी, और ये जो है मुझे नहीं चाहिए अब। तो डोंट सेव करने से पहले मैं यहाँ पर पेस्ट कर लेता हूँ अपनी पच्चीसवें में। आ, मैं क्या करूँगा यहाँ पर, पच्चीस नहीं छब्बीस था I guess, yes छब्बीस था। तो मैं लिखूँगा यहाँ पर dollar SQL is equal to, मैंने इसको पेस्ट कर दिया यहाँ पर, ठीक है। सेमी कॉलन हटा लो, सेमी कॉलन बाहर लगा लो, सेव किया इसको मैंने।
और ये जो स्ट्रिंग है मेरी, ये मेरी क्वेरी है जिसको मैं रन करना चाहता हूँ, ठीक है। मैं अपने इस 25वीं फाइल में से ये चीज़ कॉपी करूँगा डॉलर रिजल्ट वाली, डॉलर रिजल्ट वाली ये चीज़ कॉपी करके मैं यहाँ पेस्ट करूँगा। देखते जाओ मैं क्या कर रहा हूँ। Check for the table creation कर देता हूँ इसको, वैसे फ़र्क नहीं पड़ता है, वो कमेंट है, आपको भी पता है। और यहाँ पर मैं टेबल करूँगा और नहीं भी करूँगा तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन चीज़ों को कॉन्टेक्सचुअल रखना जो है हमारी जिम्मेदारी है, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ मैंने कर दी। अब ये जो क्रिएट टेबल वाली फाइल बनाई थी काम की नहीं थी, ऐसी टेम्परेरीली मैंने बनाई थी। कभी मुझे क्या होता है ना, कंट्रोल एफ करके स्ट्रिंग ऑपरेशंस करने पड़ते हैं, वो मैं अलग ही फाइल में करना पसंद करता हूँ, इसलिए मैं उसको अलग ले जाता हूँ। आप समझ गए होंगे मेरी बात को, ठीक है। सेव करूँगा इसको, और इसको सेव करने के बाद ट्रिप नाम की टेबल तो बनी हुई है, तो नहीं बनेगी शायद, लेकिन मैं क्या करूँगा, इसका नाम पी एच पी ट्रिप रख दूंगा कि पी एच पी स्क्रिप्ट से बनी बनी हुई trip table. P H P trip का मतलब है ना, मैंने रखा है नाम, पी एच पी ट्रिप का मतलब पी एच पी स्क्रिप्ट द्वारा बनी हुई ट्रिप टेबल, मैंने ऐसे करके इसको बोल दिया, पी एच पी ट्रिप कर दिया मैंने इसको, ठीक है। और अब मैं क्या करूँगा, इसको रिलोड करूँगा यहाँ पर, तो यहाँ पर पी एच पी ट्रिप नहीं है, देख लो यहाँ पर आ, हमारे डी बी हैरी के अंदर पी एच पी ट्रिप नाम की कोई टेबल नहीं है। मैंने डी बी हैरी सेलेक्ट किया हुआ है डेटाबेस। अब यहाँ पर मैंने इसको रिलोड किया जब 26 create table dot P H P को, तो देखो connection was successful, table was created successfully लिख कर आ गया। और यहाँ पर देखो जो डी बी हैरी के अंदर ट्रिप थी पी एच पी ट्रिप, वो बन चुकी है। अब आप लोग कहोगे कि यार यहाँ तो कैपिटल एच था, तो यार ये स्मॉल एच कैपिटल एच ये तो अलग अलग डेटाबेस होनी चाहिए। नहीं, यहाँ पर क्या है कि मेरे पी एच पी के अंदर अभी जिस फाइल सिस्टम में मैं हूँ उसमें जो मेरा डेटाबेस है वो केस इनसेंसिटिव है। मैं अभी विंडोज़ के फाइल सिस्टम में हूँ, तो MySQL में क्या होता है कि जो डेटाबेस का नाम है वो फाइल सिस्टम पर डिपेंड करता है। अगर वो इनसेंसिटिव है तो वो इनसेंसिटिव होगा, वरना सेंसिटिव है तो सेंसिटिव होगा। लेकिन आप अभी ऐसा समझ लो कि सब कुछ लोअर केस में रखो ताकि आप इन चक्करों में ना पड़ो, सब कुछ लोअर केस में ही रखो, ज़्यादा डिटेल में मत जाओ। अब विंडोज़ पे अगर मैं जैसे फाइल बनाता हूँ, एक कैपिटल दिस मैंने बना दिया फोल्डर, और एक मैं अगर यहाँ पर स्मॉल दिस बनाऊंगा तो ये मुझे नहीं बनाने देगा, क्योंकि विंडोज़ में कैपिटल दिस और स्मॉल दिस एक ही चीज़ मानता है वो। तो फाइल्स एंड फोल्डर्स जो है वो केस इनसेंसिटिव होते हैं। तो यहाँ पर इसीलिए डेटाबेस का नाम भी विंडोज़ में केस इनसेंसिटिव होता है। अगर आप किसी ऐसे सिस्टम में जाते हो जहाँ पर फाइल नेम्स केस सेंसिटिव हो, तब वहाँ पर आपको दिक्कत आ जाएगी, इसलिए सब कुछ लोअर केस में ही रखना चाहिए, ठीक है। तो डी बी हैरी किया मैंने इसको, इसको मैंने यहाँ पर देखो ये P H P trip table बन चुकी है और स्ट्रक्चर इसका दिखा देता हूँ, बिल्कुल वैसे का वैसे ही स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो इस तरह से जो है टेबल बन जाती है MySQL में। इसको वापस रिलोड करूँगा तो एरर देगा, बोलेगा नहीं टेबल नहीं बनाने दूंगा, बनी हुई टेबल को क्यों बनाने दूँ, ऑलरेडी बनी हुई है my table, sorry my table नहीं, क्या नाम था टेबल का, डी बी हैरी के अंदर पी एच पी ट्रिप नाम की टेबल ऑलरेडी बनी हुई है, आपकी आ, क्या ज़रूरत है कि आप बार बार एक ही नाम से टेबल बना रहे हो? तो ये इस तरह से बोल रहा है आपसे ये, तो आप इसको बोलो ओके सॉरी नहीं बना रहा हूँ, बनी हुई है, इसी को यूज़ करता हूँ, ठीक है। तो ये था कोड जो कि आपको टेबल बनाने में मदद करेगा। ये जो सीक्वल क्वेरी है ये मैंने कहीं से छापी छुपी नहीं है, मैं अपने PHP एडमिन के अंदर से ही निकाल के लाया हूँ, तो कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, यहीं पर सारी क्वेरीज मिलेंगी। आप लोग स्मार्टली इसको यहाँ पर कॉपी पेस्ट करो और बड़े आराम से जो है आप अपनी टेबल्स वगैरह बना के with in P H P my admin रह के सारा काम करोगे। ज़्यादा इंटरनेट स्टैक ओवरफ्लो पे बिना जाए आपने यहाँ पर जो ये सिंटेक्स था सीक्वल का, जो कि जनरली याद नहीं रहता है, वो आपने कॉपी पेस्ट करके यहाँ पर ले आए। कैसे लाए मैंने आप लोगों को भी बताया। सो आई होप कि ये वीडियो जो है बहुत हेल्पफुल रहा होगा आप लोगों के लिए और आप लोग जो है बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रहे होंगे ये PHP की हमारी सीरीज़। सो गाइस अगर आप लोगों ने ये वीडियो लाइक नहीं किया तो यार इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दो, और आप लोग जब वीडियोस को लाइक करते हो तो यार मुझे बहुत अच्छा लगता है, दिल से खुशी होती है। तो अगर आप मुझे दिल से खुशी देना चाहते हो तो प्लीज़ लाइक कर दो, ठीक है। सो ये PHP की जो playlist है इसको अगर एक्सेस नहीं किया आप लोगों ने अभी तक तो इसको प्लीज़ एक्सेस कर लो, क्योंकि यही वो जगह है जहाँ पर मैं सारे के सारे वीडियोस डाल रहा हूँ। बहुत सारे लोग बोलते हैं बीच में से वीडियोस देखते हैं जो उनको समझ नहीं आता है, वो बोलते हैं आपने ये नहीं बताया, मुझे ये समझ नहीं आया। जैसे कि अगर आपने for loops in PHP search मारा और ये वीडियो आपको मिल गया और आप यहाँ से देख रहे हो, तो मुझे आपको इस playlist पर लाना मेरी जिम्मेदारी है। तो मैं इसलिए आप लोग को बताता हूँ बार बार कि आप इस playlist को एक्सेस कर लो और बुकमार्क करके रख लो, ताकि आपको बार बार ढूंढने में प्रॉब्लम ना हो। इस playlist को बुकमार्क करके सेव कर लो, यहाँ पर आपकी अपनी हो जाएगी playlist. अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस, Source कोड सारा मैं डाल दूंगा, डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना आप लोग। आ, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.